Hello guys, welcome back to this channel. Guys, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Reliance Industries Limited के बारे में। बट बात को शुरू करूं उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं इस चैनल को तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि हर वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलें और आप उसे देख पाएँ। तो Reliance Industries Limited के अंदर हम लोगों को आज इतनी ज़्यादा तेज़ी क्यों देखने को मिली? लगभग आप देखें तो 4.12% की तेज़ी के साथ क्लोज होता है, जबकि आप प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस देखेंगे तो 1974.30 का था और आज ओपन हुआ था 1980 पॉइंट। गैप अप ओपनिंग हुई थी, लेकिन इसके बाद भी बहुत हाई बनाता है। 2064.20 का हाई बनाता है और लो बनाता है 1972.25 का। अपर सर्किट बैंड एक्सटेंड होकर के 2171.70 का लगा था और लोअर सर्किट बैंड लगा था 1776.90 का। अगर आप Reliance Industries Limited का 52 वीक हाई देखेंगे तो 2369.35 है और 52 वीक लो देखेंगे तो 867.43 का है। अगर आप टोटल वॉल्यूम चेक करेंगे 19.6 मिलियन है, जो कि one crore ninety six lakh thirty one thousand eight hundred seventy, जिसमें से अगर आप एनएसई पे देखेंगे तो 37.7% के आसपास delivery, almost 38% delivery Reliance industry के स्टॉक में उठा लेना बहुत बड़ी बात है। बीएसई के ऊपर अगर आप देखेंगे तो जो टोटल वॉल्यूम ट्रेडेड है nineteen lakh forty two thousand six hundred forty six, जिसमें से 37.52% ऑलमोस्ट 38% यहाँ पे भी हम मान लें तो thirty eight, thirty eight percent delivery उठाई जा रही है एनएसई बीएसई पे। बहुत ह्यूज क्वांटिटी है। टेक्निकली देखें तो बहुत ज़्यादा बुलिश हमें देखने को मिल रहा है। इसके पीछे क्या वजह, वजह हो सकती है, कौन-कौन से कारण हो सकते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ थी जिसकी वजह से मार्केट में Reliance Industries Limited इतना ज़्यादा ट्रिगर हो गया। आप देखें यहाँ पे तो 4% से बहुत ज़्यादा, लगभग आप, अ, 4.12% की तेज़ी के साथ क्लोजिंग देता है, जबकि आप आज के दिन का अपर सर्किट, अ, हाई अगर आप देखें तो 2064.20 का बनाया था। तो इतना इक्यासी रुपये फोर्टी पैसे के आसपास ऊपर क्लोज होता है। तो इतनी ज़्यादा तेज़ी के पीछे क्या वजह हो सकती है, क्या कारण हो सकते हैं? तो देखिए यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा, कोई स्पेसिफिक, स्पेसिफिक शब्दों पे ध्यान दीजिएगा, स्पेसिफिक कोई न्यूज़ नहीं है, लेकिन ऐसी कौन सी चीज़ थी जिसकी वजह से ये मार्केट में इतना ज़्यादा ट्रिगर हुआ, उसको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जानेंगे। तो देखिए, आपको जैसा कि पता है Reliance Industries Limited की एक, अ, बिजनेस है इसका Reliance retail sector, Reliance retail venture limited. Reliance retail venture limited future retail के साथ डील में है और इस फ्यूचर रिटेल के साथ जो डील है, इस डील के ऊपर एक स्टेटस क्यूओ का ऑर्डर लगाया गया था दिल्ली हाई कोर्ट में जस्टिस जे आर मेधा के जरिए।
अमेज़न के पक्ष में, राइट। लेकिन उसके ऊपर फिर से सुनवाई होती है, फ्यूचर रिटेल के किशोर बियानी जी दिल्ली हाई कोर्ट में उसको ऑब्जेक्ट करते हैं, फिर से सुनवाई होती है, फिर से हियरिंग होती है और उसका आउटकम क्या आता है? उसका आउटकम आता है कि स्टेटस क्यूओ के ऊपर स्टे फिर से लगा दिया, यानी उस ऑर्डर को प्रेस करके दबा दिया गया और ऊपर एक तरीके से ओवर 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 रूलिंग कर दी गई, जिसकी वजह से स्टे उसका हट गया, राइट। तो ये एक बहुत ही बड़ी, एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है reliance रिटेल वेंचर लिमिटेड वाले सेगमेंट के लिए, राइट। तो यहाँ पे आपको पता है India के अंदर रिटेल सेक्टर में अमेजन सबसे आगे है, लेकिन Reliance Industries Limited उसको पीछे करने के लिए या उससे, उसके साथ में कंपटीशन हेड टू हेड करने के लिए रिटेल फ्यूचर रिटेल के साथ डील में अगर आती है तो डेफिनेटली इसका इम्पैक्ट हमें Reliance Industries Limited के शेयर प्राइस पे पड़ेगा, राइट। तो ये एक सबसे बड़ी वजह है। हालांकि फ्यूचर, हालांकि अमेजन जो है, अमेजन इस ओवर रूलिंग के या ये जो नया ऑर्डर पास हुआ है, इसको हम इसमें ये ऑर्डर इस तरीके से है कि दूसरा दिल्ली हाई कोर्ट में कोई ऑर्डर इस ऑर्डर को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता। जस्टिस डी एन पटेल और जस्टिस ज्योति सिंह, इन दो जजेस के पैनल ने ये ऑर्डर पास किया है और ये ऑर्डर अनइन्फ्लुएंस्ड होना चाहिए, राइट। तो इसलिए अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट एक सामने ऑप्शन दिखता है अमेज़न के लिए, और अमेज़न सुप्रीम कोर्ट में जाएगा नहीं, जा चुका है। मैंने आपको एक वीडियो के जरिए अपडेट किया था, तो उसमें जा चुका है सुप्रीम कोर्ट के सामने और अपने पिटीशन में लिखा है कि ये एक, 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 एक मतलब जो उसके प्रीवियस ऑर्डर को प्रेस कर दिया गया था, तो उसके अगेंस्ट कुछ करने के लिए पिटीशन किया है सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट जो कुछ भी उसके ऊपर डिसीजन लेगा तो वहाँ से हमें कुछ दूसरी तरफ से डायरेक्शन देखने को पता चलेगी, देखने को मिलेगी, तो वो एक अनदर मैटर है। लेकिन इसमें तेज़ी का एक कारण ये भी हो सकता है। दूसरा जो सबसे मेजर कारण हो सकता है वो ये है कि आपको पता है कि जो Reliance Industries Limited है, इसके अंदर बहुत सारे बिजनेसेस हैं। ऑयल टू केमिकल का बिजनेस है इनका, एक वर्टिकल है। दूसरा इनका वर्टिकल है reliance रिटेल वेंचर लिमिटेड का, रिटेल सेगमेंट का। तीसरा इनका बिजनेस है डिजिटल सर्विसेज प्रोवाइड करने का, जिसको एक टेलीकॉम सेक्टर के अंदर हम देख सकते हैं। तो ये सारे के सारे जो सेक्टर्स हैं, इन सभी को डीमर्ज करने की बात निकल के आ रही है। ये कोई स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं है, ना तो कंपनी की तरफ से ऑफिशियली ये चीज़ बताई गई है, लेकिन इनको डीमर्ज करने की बात सामने आ रही है। मार्केट में एक, एक हवा है और इसकी वजह से भी यहाँ पे तेज़ी ट्रिगर होती हुई हमें दिखी। ये भी एक वजह हो सकती है, ये भी एक रीज़न हो सकता है इसके पीछे।
बाकी आपको क्या लगता है आप मुझे ज़रूर से बताइएगा कमेंट बॉक्स में। क्या आपको नहीं लगता कि ये कारण है, ये रीजंस हो सकते हैं इसकी तेज़ी के पीछे ट्रिगर होने के? Let me know in comment box guys. So this is all for this video guys. अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा प्लीज़ से लाइक करिए, और दूसरी चीज़ डीमेट या ट्रेडिंग अकाउंट अगर आपको ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए आपको एक लिंक मिलेगा, उसे क्लिक करिए और upstox में अकाउंट ओपन करा सकते हैं। See you next video, till then take care.